हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी स्वागत है आप सभी का मेरे इस फ़र्ष्टे व्लॉग समय तो दोस्तो आज हम जा रहे हैं बोला राम जो की बहुरकुआ से कुछी दूरी पर है तो फ्रेंड्स फाइनले अब हम यहां पहुंच चुके हैं तो चलिए देखते हैं आज यहां केसा क्या माहौल है वेसे दोस्तो यहां पर साम के वक्त कुछ ट्रेफिक भी देखने को मिल सकती है दोस्तो बोला राम के पास में बहुत सी कोचिंग और कोलेज होने के कारण यहां पर पापा की परीश से लेकर मा के मगर मच्छ तक सभी प्रकार के रानी मिल जाते हैं परम सुन्दरियों का हब होने के कारण दोस्तो बोला राम एक ऐसा मार्ग है जिस मार्ग पर चलना बहुत ही कठिन है यहां रहकर पढ़ाई करना बहुत ही मुश्किल है वेसे इतना जरूरी भी नहीं है कि यहां पढ़ाई करना इतना मुश्किल है पढ़ाई करने वाला पढ़ाई कर भी ही सकता है तो दोस्तों आज आप यह देख सकते हैं कि यहां कैसा क्या माहूल है कुछ खास भीड़ भी नहीं दिख रही है इतनी तो चलिए दोस्तों अब आगे का नजारा देखते हैं हम तो दोस्तों अब हम एक आदे केफे में भी जाकर देखना चाहेंगे कि केफे का क्या माहूल है तो हम फाइनली केफे में पहुंच जाते हैं मुझे नहीं लग रहा है कि आज यहां पर कुछ खास ज्यादा भीड़ है ओ नो आज इतनी भीड़ भी नहीं है यार तो आप देख सकते हैं यहां पर एसी होती है पड़ाई केफे में ज्यादा भीड़ ना होने के कारण मुझे अंदर भी जाने का मन नहीं किया तो मैं वापस आ गया दोस्तों वैसे हमारा भी ठिकाना यहीं का है हम भी यहीं पर पढ़े लिखे बेराज़गारों की तरह यहां पर गुमते रहते हैं वैसे यहां पर सभी लोगों की जिन्दगी जंड है फिर भी उन्हें बहुत ही गमंड है अगर आपको भी इंडोर में पढ़ने के लिए आ कोचिंग्स है वैसे दोस्तों अगर आपको पढ़ाई ही करना है तो आप यहां नहां ना आओ वह भी बहुत ही अच्छा है दोस्तों आप यहां देख सकते कैसा क्या माहों लेब यहां में भी बोटाई हो गया तो चली एक आदेक कुछ टेस्टी भी करकर देखते हैं यहां पर मात्र 20 रुपे में पांच मोमस मिलते हैं जो की बहुत की ज्यादा फेमस है अगर आप यहां पर आओ तो एक बार मोमस जरूर ट्राइब करना दोस्तों मोमस तयार है तो फाइनल हमारा मोमस तयार हो गया है अब हम टेस्ट करकर देखते हैं दोस्तों मोमस का टेस्ट बहुत ही शानदार रहा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं वीडियो के साथ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले और आपका प्यार और सपोर्ट की बहुत ज्यादा जूरत है क्योंकि एमेरा प्रूले जब करना ही मिलते हैं